EKI energy एक small cap Indore base carbon credit solution provider company, जिसका share डेढ़ साल में 960% बढ़ जाता है। आखिर कंपनी में चल क्या रहा है, समझने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, क्योंकि आपको सिर्फ एक पॉइंट समझना है और आपको इस कंपनी का स्ट्रक्चर समझ में आ जाएगा, और वो पॉइंट है Carbon credit. एक ऐसा परमिट या लाइसेंस जो कि अलाउ करता है किसी भी कंपनी को कि वो पर्यावरण में CO2 और अदर green house gases को रिलीज़ कर सकता है, मतलब कि पर्यावरण को जो पोल्यूशन कर सकता है अगर उसके पास वो सर्टिफिकेट है। कंपनी के मैनेजमेंट के अनुसार कंपनी जो सेल्स करती है उसकी 100% सेल्स, उनका रेवेन्यू वो एक्सपोर्ट से आता है। बेसिकली कंपनी Carbon credit को बेचकर जो कमीशन मिलता है वो कंपनी की सेल्स है या कंपनी की कमाई है। अब आप ध्यान से सुनिएगा, 1 जनवरी 2021 पेरिस एग्रीमेंट, पेरिस एग्रीमेंट में develop countries net zero emission company बनना चाहती हैं या उस एग्रीमेंट को करती हैं जिसमें वो 2050 तक Net zero emission company बन जाएंगी। चाइना भी करता है उस एग्रीमेंट को, उसमें 2060 तक वो डेट डिसाइड करते हैं, 2060, और भारत 2070 तक। यहीं से कंपनी के अंदर खेल शुरू होता है ऑपरेटर का, और वो खेल इस प्रकार है, जिस कंपनी की सेल सन 2020 में 65 करोड़ थी वो 2022 तक बढ़कर 1800 करोड़ हो जाती है। 2022 के पहले फाइनेंशियल क्वार्टर में बता रहा हूं मैं आपको। जिस कंपनी का प्रॉफिट 4 करोड़ था वो बढ़कर 383 करोड़ हो जाता है, लगभग 96 गुना। ईपीएस 2020 में जो आठ रुपये चौरानवे पैसे था वो बढ़कर पाँच सौ सत्तावन रुपये हो जाता है, 557।
बुक वैल्यू उनचास फोर्टी नाइन रुपये से बढ़कर सीधा पाँच सौ पचानवे हो जाती है सन 2022 तक। जो कंपनी डिविडेंड नामात्र जीरो देती थी 2020 में, 2022 आते आते फाइनेंशियल ईयर में वो कंपनी डिविडेंड बांट देती है बीस रुपये का। यही नहीं, कंपनी का ग्रॉस मार्जिन जो नौ पॉइंट पैंतालीस परसेंट था वो बढ़कर अट्ठाईस पॉइंट बहत्तर परसेंट हो जाता है। अब आप फाइनेंशियल ईयर बाईस तेईस के दिसंबर में वाई ऑन वाई बेसिस पे कंपनी की परफॉर्मेंस को देखिए। कहने का मतलब जो अभी ये दिसंबर क्वार्टर गया है, इसमें कंपनी की आय में 40 परसेंट की गिरावट है। पिछले क्वार्टर, अगर पिछले साल के क्वार्टर के मुकाबले देखें, मतलब 688 करोड़ की जिसमें सेल करी थी कंपनी ने, वो मात्र इस क्वार्टर में 607 करोड़ की रह गई है। मुनाफा एक सौ इकसठ करोड़ से घटकर अड़तीस अड़तीस करोड़ हो गया है। मार्जिन इकतीस परसेंट से घटकर ग्यारह परसेंट रह गया है। अब इस कंपनी पर जो कंपनी के ऑडिटर हैं उन्होंने ही सेल्स को मैनिपुलेट करने का आरोप लगाया है, एलिगेशंस लगाए हैं। और कंपनी के मैनेजमेंट का कहना यह है कि वो अभी एक इंटरव्यू में बोल रहे थे कि कंपनी के को आने वाले अभी दो तीन क्वार्टर पर ग्रोथ में दिक्कत दिख रही है, मार्जिन पर प्रेशर दिख रहा है। ये एक हूबहू एक कंपनी थी वाकरंगी, आज से तीन से चार साल पहले उस कंपनी ने भी यही काम किया था सेम। अपने शेयर को चलाने के लिए उन्होंने सेल्स को मैनिपुलेट किया, प्रॉफिट को मैनिपुलेट किया और अंततः वो कंपनी सर्किट टू सर्किट नीचे आई और उसने शेयर होल्डरों को बहुत नुकसान दिया। अगर आप EKI के शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखते हैं तो एफआईआई और डीआईआई की शेयर होल्डिंग पैटर्न ये बता रही है कि डेढ़ साल पहले लगाया हुआ पैसा पाँच गुना करके वो कंपनी में से निकाल चुके हैं और बचा हुआ पैसा जो कि उनके लिए फ्री हो चुका है उसको पब्लिक को बेचने के लिए लगे हुए हैं। उम्मीद करता हूं कि ये आपको ये वीडियो देखकर शेयर के बारे में आपकी राय क्लियर हो जाएगी और शायद आप इस शेयर से बचें लेने से, क्योंकि ये क्लियर कट एक स्कैम है।
लोगों का पैसा लूटने का एक तरीका है। जो इसमें फंसेगा उसे एग्ज़िट होने के लिए भी मौका नहीं मिलेगा। तो उम्मीद है आप इस कंपनी से बचेंगे और अपनी इन्वेस्टमेंट को बचाएंगे।